Hello dear students, welcome to the class of computer science with Sanjay. Computer science with Sanjay की क्लास में आप सभी का अगेन वेलकम है। अभी हम डिस्कस करने जा रहे हैं very important concept that is mutable and immutable type, और हम लर्न कर रहे हैं chapter number one Python revision tour Sumita Arora text book का, unit number one class twelve computer science computational thinking and programming. अभी हम डिस्कस करेंगे म्यूटेबिलिटी क्या है, Immutable types क्या होते हैं और mutable types क्या होते हैं। चलिए समझते हैं सबसे पहले व्हाट इज म्यूटेबिलिटी। तो देखिए, इसको डिफाइन करना है तो जब storing a new value in the same memory address as and when required is referred to mutability. कहने का मतलब ये है, एक्चुअली ये जो म्यूटेबिलिटी है इसका संबंध वेरिएबल और उसके साथ जो वैल्यू एसोसिएटेड होती है उससे होता है। होता क्या है, देखिए, जब आप किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कोई एक वेरिएबल लेते हैं और उसमें कोई एक वैल्यू स्टोर करते हैं टेन, तो आप समझते हैं कि जो टेन है या जो वैल्यू है या वेरिएबल है उसको सिस्टम एक मेमोरी एड्रेस प्रोवाइड करता है। ये जो मेमोरी एड्रेस है इसके अंदर वैल्यू स्टोर होती है और उसका एक लेबल या नाम दिया जाता है जो कि क्या हो जाता है, एक्स हो जाता है। सवाल ये पैदा होता है कि म्यूटेबिलिटी से इसका क्या तात्पर्य है। देखिए, ये कॉन्सेप्ट Python में हम पढ़ते हैं, उसका रीजन ये है कि मैं आपको इसको डिटेल से समझाता हूं। हम पहले यहां पर सी, सी प्लस प्लस लैंग्वेज लेते हैं और यहां पर हम बगल में क्या कर लेते हैं, Python लैंग्वेज को ले लेते हैं। सी, सी प्लस प्लस में अगर आप कोई वेरिएबल लेते हैं इंट एक्स और इसके बाद आप इसे डिक्लेयर कर देते हैं, उसके बाद एक्स में आपने डाल दिया टेन। ये होता है किसी भी अदर लैंग्वेज में। अब इसके बाद अगर आप Python में इसी को करना चाहते हैं तो आप क्या लिखते हैं, x इक्वल टू टेन। अब सी, सी प्लस प्लस में क्या होगा, सिस्टम क्या करता है, पहले देखता है इंट एक्स, तो वो क्या करेगा, सबसे पहले एक मेमोरी एड्रेस दो बाइट का, चार बाइट का इस एक्स के लिए पहले रिजर्व कर देता है। मतलब वेरिएबल के लिए पहले क्या हुआ, value sorry memory address assign कर दिया गया। इसके बाद ये जो टेन है वो इसके सेकंड स्टेप में आता है। मतलब पहले क्या हुआ, वेरिएबल का नाम पहले क्या स्टोर किया गया, पहले क्या बनाया गया, वेरिएबल का नाम, उसको क्या मिल गया, मेमोरी का एड्रेस मिल गया सेकंड स्टेप में, और उसके बाद उसमें क्या स्टोर हो गई, एक वैल्यू हो गई। तो ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया। लेकिन Python में थोड़ा सा केस डिफरेंट है। जब आप लिखते हैं x इक्वल टू टेन तो सिस्टम क्या करेगा, एक मेमोरी एड्रेस निकालेगा जो खाली होगा, इसके बाद इसमें एक वैल्यू डाल देगा और वैल्यू डालने के बाद इसका नाम क्या कर देगा, x कर देगा। मतलब Python में वैल्यू की इंपॉर्टेंस है ना कि वेरिएबल की, क्योंकि वो वैल्यू को पहले स्टोर कर रहा है एक एड्रेस में और उसका एक लेबल बना देता है x के नाम से। तो यहां पर क्या हो रहा है, पहले एक वैल्यू आएगी, उस वैल्यू के आधार पर एक मेमोरी एड्रेस क्या होगा, एलोकेट किया जाएगा। मेमोरी एड्रेस मैं यहाँ पे लिख देता हूं, और उसके बाद में नेक्स्ट जो स्टेप होगा वो होगा उसका एक नामकरण, जो कि हम बोल देंगे वेरिएबल का नाम। तो Computer Science में सी सी प्लस प्लस में वेरिएबल क्या होता है, एक मेमोरी लोकेशन होता है। क्या होता है, एक मेमोरी लोकेशन होता है। लेकिन Python में एक्स या जो भी वेरिएबल है वो क्या होता है, एक मेमोरी का लेबल होता है। क्या होता है, मेमोरी का लेबल, वो लोकेशन को पॉइंट नहीं करता। अब हम म्यूटेबिलिटी को समझते हैं। अगर आप यहां पर x इक्वल टू टेन करने के पश्चात अगर लिख देते हैं x इक्वल टू ट्वेंटी, तो हो गया क्या कि ये एड्रेस तो फिक्स है और ट्वेंटी यहां पर आ जाएगा, टेन यहां से डिलीट हो जाएगा। लेकिन अगर आप यहां पर जैसे आपने x इक्वल टू टेन किया, दोबारा अगर आप इसको लिखते हैं x इक्वल टू ट्वेंटी, तो अब क्या होगा कि एक नया एड्रेस बनेगा जिसमें एक वैल्यू स्टोर होगी ट्वेंटी और x उसको पॉइंट करने लगेगा, इस टेन को अब पॉइंट करना वो छोड़ देगा। तो मतलब क्या हुआ, यहाँ पर एक दूसरा वैल्यू को ये x पॉइंट करना शुरू कर देता है। तो इसी चीज को हम क्या बोलते हैं, म्यूटेबिलिटी। तो ये म्यूटेबिलिटी एक्चुअली यहां पर हो रही है। म्यूटेबिलिटी का मतलब होता है एक ही एड्रेस है, उसी एड्रेस में बार बार वैल्यू क्या हो रही है, चेंज हो रही है, एक ही एड्रेस पे वैल्यू का चेंज होना, इसको हम लोग बोलते हैं इन प्लेस चेंज होना। तो ये म्यूटेबिलिटी। तो Python में क्या होता है, देखिए Python में वेरिएबल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, Immutable होते हैं। क्या होते हैं, Immutable. आगे चल के मैं बताऊंगा। तो अब हम पहले इसके टाइप्स समझते हैं कि कौन-कौन से Python में Immutable types होते हैं और Mutable। तो पहले तो इसकी दो कैटेगरी अभी आपने देखी, एक है Mutable टाइप और दूसरा क्या है, Immutable टाइप। तो अब हम समझते हैं सबसे पहले Immutable टाइप का मतलब क्या है। तो कॉन्सेप्ट तो आपको समझ में आ गया कि Python में Mutable और Immutable दोनों होते हैं, जबकि अदर लैंग्वेजेस में म्यूटेबिलिटी का ही कॉन्सेप्ट होता है। तो Immutable टाइप का मतलब होता है कि जिसकी वैल्यू कभी भी चेंज नहीं होती है इन प्लेस। इन प्लेस का मतलब एड्रेस सेम है, वैल्यू उसमें जो डली हुई है उसका एड्रेस में वैल्यू दूसरा चेंज हो जाए ऐसा संभव नहीं होता है Immutable टाइप में। कौन कौन से टाइप्स होते हैं जो Python में Immutable होते हैं, तो याद रखिए integer, floating number, boolean, string और टपल, ये सभी क्या कहलाते हैं आपके Immutable types कहलाते हैं। ऑलराइट, सो अब Immutable टाइप को अगर आपको समझना है तो इसका अब एग्जाम्पल हम देखते हैं। मान लीजिए आपने एक वेरिएबल लिया x, इसमें एक वैल्यू डाली टेन, तो अब क्या हुआ देखिए कंप्यूटर में एक मेमोरी एड्रेस बना, इसका वैल्यू क्या स्टोर हो गया टेन। अब x क्या करने लगेगा, इसको पॉइंट। इसके बाद अगर आप लिखते हैं y इक्वल टू एक्स, इसका मतलब ये y भी इस x को ही जैसे इस टेन को पॉइंट करना शुरू कर देगा।
और अगर इसके बाद में आप सपोज लिख देते हैं कोई एक नया वेरिएबल z, और z में भी अगर आप 10 कर देंगे तो इसका मतलब ये नहीं है कि फिर से कोई मेमोरी एड्रेस बनेगा और 10 वहां स्टोर हो जाएगा। नहीं, इसी 10 को जो आपने स्टोर किया था या बनाया था जिसके लिए एड्रेस बना, इसको ही z भी क्या करने लगेगा, पॉइंट करने लगेगा। अर्थात यहां पर इन तीनों का अगर आप एड्रेस चेक करेंगे, मतलब x, y और z, तीनों का एड्रेस आपको क्या मिल जाएगा, सेम मिल जाएगा। तो दिस इज पहली बात तो ये कि ये पॉइंटिंग हो गई। अब इसके बाद में मान लीजिए आपने लिखा x इक्वल टू ट्वेंटी, तो x इक्वल टू ट्वेंटी करेंगे तो सिस्टम क्या करेगा, x में यहां पर इस 20 को चेंज नहीं करेगा, वो वापस से एक नया एड्रेस बनाएगा और इस एड्रेस के अंदर में ये 20 स्टोर कर देगा। मैं इसको यहां से इरेज कर देता हूं। अब इसको वो क्या करेगा, x का लेबल दे देगा, मतलब यहां से ये x का काम खत्म। तो अब अगर आप इस x का एड्रेस चेक करोगे तो वो y और z से डिफरेंट हो जाएगा। इसी प्रकार से अब अगर आप y में डाल देते हैं 10, तो इसका मतलब ये y तो इस 10 को ही रिप्रेजेंट करेगा, लेकिन अगर आप z में दोबारा कोई डाल देते हैं वैल्यू 40, तो सिस्टम क्या करेगा, 40 एक नया एड्रेस बनाएगा और उसको पॉइंट करा देगा z, तो z भी यहां से हट जाएगा। मतलब इन तीनों के एड्रेस चेंज हो गए, x अलग एड्रेस को पॉइंट करेगा, y अलग एड्रेस को, z अलग एड्रेस को। तो यहां पर एक्चुअली क्या हो रहा है कि एक समय पे जब वैल्यू 10 थी, दूसरे समय पे जब आपने उसकी वैल्यू 20 की, तो दोनों का मेमोरी का जो एड्रेस है वो अलग हो गया और x अलग-अलग लोकेशन पे स्टोर होने वाली वैल्यू को डिस्प्ले कर रहा है। आप पूछेंगे कि ये इम्यूटेबिलिटी का कॉन्सेप्ट क्यों होता है? इसके पीछे का रीजन है डायनेमिक टाइपिंग। डायनेमिक टाइपिंग का मतलब है कि वेरिएबल जो होता है वो एक ही variable any type of value को क्या कर सके, python पे स्टोर कर सके। So that is the reason mutability का, इम्यूटेबिलिटी का कॉन्सेप्ट है। और ये पांच अलग-अलग प्रकार के जो भी वेरिएबल्स आपने यहाँ पे देखे या datatypes आपने देखे, ये Immutable होते हैं। चलिए python के शेल पे चल के इसे समझने की कोशिश करते हैं। मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, ये मैंने memory I mean Python interpreter open किया। मान लीजिए आपने डाला है x में 10। अभी आप इस x को प्रिंट करेंगे 10 दिखा रहा है। अगर आपको x का एड्रेस फाइंड करना है तो उसके लिए हम id मेथड का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप इसमें x को डालें तो देखिए ये एड्रेस क्या दिखा रहा है आपको, 1407, लास्ट में 904। अब इसके बाद यदि आप लिखते हैं y equal to x and अगर आप y को प्रिंट करें तो ये भी 10 को डिस्प्ले कर रहा है क्योंकि वो एक ही पॉइंट आई मीन वैल्यू को पॉइंट कर रहा है। आफ्टर दिस अगर आप लिखते हैं id y, that means again if you want to see the address of y, you can notice here the same address को ये क्या कर रहा है आपका रिप्रेजेंट कर रहा है। अब इसके बाद ले लीजिए z इक्वल टू टेन, जैसे मैंने आपसे कहा अब इसके बाद में z अगर आप डिस्प्ले करेंगे, it is again showing you 10। अब अगर इसका एड्रेस देखना है, I put inside this ID then z, enter press कर दीजिए। आप देखें यहाँ पर ये आपको क्या शो कर रहा है, 904, which is again address of same address. तो यहाँ पर x का, आई मीन दिस x का, y का और z तीनों का एक ही एड्रेस हो गया। अब मैं इसके बाद x में डाल देता हूं 20। इसके बाद में मैं अगर ID चेक करूं इस x की, तो देखिए ये कोई नए एड्रेस को पॉइंट करना शुरू कर दिया, तो x एक स्टोरेज लेबल हो गया। और आप ध्यान दें कि ये जो x की वैल्यू है ये चेंज हुई, तो इसका मतलब x नया ही बन गया। तो this concept is called immutability, कि मतलब 10 का जो एड्रेस है उसी एड्रेस में, क्योंकि वो x का भी एड्रेस है, तो जब मैंने x में 20 डाला तो इसी एड्रेस पे ही 20 स्टोर हो जाए, ऐसा नहीं हो रहा है, इन प्लेस चेंज नहीं हो रहा है। याद रखिए इन प्लेस चेंज। तो ये होता है इम्यूटेबिलिटी का कॉन्सेप्ट। अगर आप यहाँ पर z इक्वल टू 40 कर दें और अगर आप ID करें z का, तो ये भी अलग एड्रेस को अपॉइंट करना शुरू कर देगा। So this is all about the immutability. After this you know immutable type के बाद में अगला जो हमारा कॉन्सेप्ट है that is your mutable type. So now when we talk about mutable type, mutable type is now the same कि कोई भी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट जिसकी value you know in place change हो जाए, that is called what you mutable type. Immutable is the main important part, क्योंकि म्यूटेबिलिटी जो है वो या mutable types उतने हमारे लिए मैटर नहीं करते, क्योंकि Mutable में क्या होता है कि एक ही एड्रेस है, इसमें जो भी वैल्यू आपने डाली, अगर सपोज that ये x है, तो अगर आप x में सपोज that आपने पहले x 10 डाला और अगर आप नेक्स्ट टाइम 20 कर देंगे तो ये एड्रेस सेम रहेगा, इसकी वैल्यू चेंज हो जा रही है in place. This is called in place change. और ये इन प्लेस चेंज मतलब इस प्रकार के जितने भी टाइप्स होते हैं उन सबको हम Mutable टाइप बोलते हैं। तो Python जो सपोर्ट करता है Mutable types वो बेसिकली तीन है। First is list, second is dictionary, third is what your set. So ये तीन को आप याद रखिए। से फॉर एग्जांपल जैसे L है, आपने एक लिस्ट रेडी की जिसमें आपने तीन वैल्यूज की L 10, 20 एंड 30। अब सपोज दैट सिस्टम ने इसको एक मेमोरी एड्रेस असाइन किया, यहाँ पर 10 है, ये 20 है, ये 30 है, इसका नाम L है। अब सपोज दैट इसका इंडेक्स नंबर 0 को आप फ्यूचर में 30 से प्लेस कर देते हैं, इसका मतलब अब ये इसी एड्रेस पे इस वैल्यू को क्या कर देगा, चेंज कर देगा। सो दैट जब आप L को प्रिंट करेंगे दोबारा, so this will show you the same value kind 30, 20 and 30। So this is how we can understand कि Mutable types क्या होते हैं। तो इन प्लेस एक सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है जिसको आपको याद रखना है जब भी आप यू नो Mutable या Immutable की बात करते हैं। तो जब Mutable की बात होगी या Immutable की बात होगी तो यहां पर याद रखना जैसे मैं पहले इसे लिख देता हूं Immutable, तो जब इन प्लेस चेंज Mutable में अगर आप बोलेंगे तो यस होता है, लेकिन Immutable में इन प्लेस चेंज नहीं होता है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको समझना चाहिए, यही इसका सारांश है, यही इसका कोर है। I hope अब आपको Mutable और Immutable types क्या होते हैं, इनके बीच का डिफरेंस क्या है, कौन-कौन से टाइप्स Python में Immutable टाइप हैं और Mutable टाइप हैं, वो समझ में आ गया होगा। इसके बाद में आईडी की यहाँ पर बात हो रही है, तो आईडी जो एक, एक मेथड है जिसका कि यूज हम किसी वेरिएबल के एड्रेस को फाइंड करने के लिए करते हैं, मेमोरी एड्रेस के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। हमने ऑलरेडी इसका एग्जाम्पल भी देखा। जैसे मान लीजिए आपने x इक्वल टू टेन किया और उसके बाद अगर आप प्रिंट x करोगे तो ये टेन दिखाएगा, लेकिन अगर आप इसका एड्रेस देखना चाहते हैं you can simply write print, you can take this ID inside this x, close this, और जब आप इसको रन करेंगे तो this will show you one zero zero three four zero one two three eight six, like this it this will show you the address of a variable और you can say the value या एक मेमोरी एड्रेस। तो आईडी का याद रखिए, use to display memory address, इसको आइडेंटिटी भी हम बोल सकते हैं। अब इसके बाद में हम एक्सप्रेशंस के बारे में डिस्कशन करेंगे, बट आज के सेशन में यहीं तक। सो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then keep practicing, keep learning and keep working hard. Bye bye and take care.